नमस्कार। जैसा कि हम सबको पता है कि हमारे स्कूल्स में, प्राइमरी स्कूल्स में एनुअल असेसमेंट स्टार्ट हो गई है। एनुअल असेसमेंट करने के बाद हमें हमारी क्लास के जो बच्चे निपुण हो गए हैं उन्हें Nipun Haryana Teacher's app पर मार्क करना होगा। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि हमें हमारे सभी बच्चे यहाँ Nipun Haryana Teacher's app पर शो हो रहे हैं या नहीं। उसके लिए हमें यहाँ से सिंक विद एमआईएस करना है, जिससे कि सभी बच्चे यहाँ पर Nipun Haryana Teacher's app पर शो हो जाएं। उसके बाद जो हम असेसमेंट पहले कर रहे थे, जैसे हमने सबसे पहले किया था बेसलाइन असेसमेंट, उसके बाद हमने किया मिडलाइन, और लास्ट में जब हम करते हैं एंड लाइन असेसमेंट जो हमने एग्ज़ाम्स के बाद करना है, उसके बेस पे हम अपने बच्चों को निपुण मार्क करेंगे। तो आप यहाँ देख रहे हैं हमारे पास स्क्रीन पे मार्क स्टूडेंट्स निपुण, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये आपकी क्लास शो कर देगा। यहाँ जो भी एमआईएस पे आपकी क्लास शो हो रही है वही क्लास यहाँ दिखाई जाएगी। आप इस पर अपनी क्लास, अपना सेक्शन सेलेक्ट कीजिए। यहाँ है छात्रों को निपुण चिन्हित करने के लिए प्रोटोकॉल। कृपया ध्यान दें कि आप किसी छात्र को किसी विषय में केवल एक बार निपुण चिन्हित कर सकते हैं। एक बार निपुण के रूप में चिन्हित होने के बाद उस छात्र की स्थिति उस विषय में नहीं बदली जा सकती। यदि आप किसी छात्र को हिंदी और गणित दोनों में निपुण चिन्हित करते हैं तो उसे ओवरऑल निपुण के रूप में दिखाया जाएगा। किसी छात्र को निपुण कब चिन्हित करना चाहिए? अपने मूल्यांकन के माध्यम से आप किसी छात्र को निपुण के रूप में चिन्हित कर सकते हैं यदि उसने निम्नलिखित दक्षताएं हासिल कर ली हैं। जैसे हिंदी में है, आयु के अनुरूप किसी अज्ञात पाठ से प्रति मिनट कम से कम 60 शब्द अर्थ सहित पढ़ सकता है। अगर बच्चा ऐसा कर रहा है तो वो हिंदी में निपुण माना जाएगा। इसी तरह से गणित की है, जिसमें लिखा है 999 तक की संख्याओं को पढ़ और लिख सकता है, सरल गुना की समस्याओं को हल कर सकता है। अब हम कंटिन्यू पे जाएंगे। कंटिन्यू करने पर यहाँ हमारी क्लास के बच्चे जो हैं उनके सबके नाम शो हो जाते हैं। जैसे मैं एक बच्चे का नाम यहाँ क्लिक कर रही हूँ, ये देखिए मार्क निपुण सब्जेक्ट वाइज। अगर हम हमारा ये बच्चा हिंदी में निपुण है तो हम इसको सिर्फ हिंदी में ही निपुण दिखाएंगे। अगर मैथ्स में भी है तो मैथ्स में भी दिखा देंगे। मैथ्स दोनों सब्जेक्ट करते ही देखिए ओवरऑल अपने आप आ गया है। तो इस तरह से आपने अपने एक एक बच्चे को सिलेक्ट करना है और उसको निपुण मार्क करना है। जिस सब्जेक्ट में भी आपको लगता है जो बच्चा निपुण हो गया है आप उसे यहाँ मार्क कर दें। I hope आपको ये ठीक से सब क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से हमें अपने बच्चों को निपुण शो करना है। Thank you so much.